ओम स्री परमात्मने नमा नवाद्याए उसके उपरान स्री कृष्ण भगवान बोले हे अर्जुन तुझ दोस्त दृष्टी रहित भक्त के लिए इस परम गोपनी ये ज्यान को रहश्य के सहित कहूंगा की जिसको जानकर तुझ दुख रूप संसार से मुक्त हो जाएगा या ज्यान सब विद्याओं का राजा तथा सब गोपनीयों का भी राजा ये उन अती पवित्र उत्तम प्रत्यक्ष फलवाला और धर्म युक्त है साधन करने को बड़ा सुगम और अविनाशी है ये परमतप इस्तत्व ज्यान रूप धर्म में स्रद्धाराइद पुरुष मेरे को न प्राप्त होकर मृत्यु रूप संसार चक्र में ब्रह्मन करते हैं ये अरजुन मुझ स्चिदानंद घन परमात्मा से योशब जगत जल से बर्फ के सद्रश परिपूर्ण है और सब भूत मेरे अंतरगत संकल्प के धार स्थित हैं इसलिए वास्तों में मैं उन में स्थित नहीं हूँ और वे सब भूत मेरे में स्थित नहीं है किन्तु मेरी योग माया और प्रभाओं को देख कि भूतों का धारन पोशन करने वाला और भूतों को उत्पन करने वाला भी मेरा आत्मा वास्तव में भूतों में स्थित नहीं है क्योंकि जैसे आकास से उत्पन हुआ सर्वत्र विचरने वाला महान वायो सदाही आकास मिस्थित है वैसे ही मेरे संकल्प द्वारा उपत्ती वाले होने से संपून भूत मेरे मिस्थित है ऐसा जान हे अरजुन कल्प के अंत में सब भूत मेरी प्रकृती को प्राप्त होते हैं अर्थात प्रकृती में लए होते हैं और कल्प के आदी में उनको मैं फिर रच्टा हूँ वैसे कैसे की अपनी त्रिगुण मैं माया को अंगीकार करके सुभाव के वस्य परतंत्र हुए इस संपून भूत समुदाय को बारंबार उनके कर्मों के अनुसार रच्टा हूँ हे अर्जुन उन कर्मों में आशक्ती रहित और उदासीन के शद्रश शस्तित हुए मुझ परमात्मा को वे कर्म में नहीं बांदते हे अर्जुन मुझ अधिस्टाता के शकास से यह मेरी माया चराचर सहित सर्वजगत को रश्ती है और इस उपर कहे हुए हेतु से ही यह संसार आवागमन रूप चक्र में घुमता है ऐसा होने पर भी संपून भूतों के महान इश्वर रूप मेरे परंभाव को न जनाने वाले मूड लोग मनुष्य का सरीरधारन करने वाले मुझ परमात्मा को तुछ समझते हैं अर्थात अपनी योगमाया से संसार के उद्धार के लिए मुनुष्य रूप में विचरते हुए को सादरन मुनुष्य मानते हैं जो की वृथा आशा, वृथा कर्म और वृथा ज्यान वाले अज्यानी जन राक्षशों के और असुरों के जैसे मुहित करने वाले तामसी सुभाव को ही धारण किये हुए हैं परंतु हे कुंती पुत्र दैवी प्रकूती के आश्रित हुए जो आ महात्मा जन हैं वेदो मेरे को सब भूतों का सनातन कारण और नाश रहित अक्षर शुरूप जानकर अनन्य मन से युक्त हुए निरंतर भशते हैं वेदर निश्यवाले भक्त जन निरंतर मेरे नाम और गुणों का किर्टन करते हुए तथा मेरी प्राप्ती के लिए यतन करते हुए और मेरे को बारंबार प्रणाम करते हुए सदा मेरे ध्यान में युक्त हुए अनन्य भक्ती से मुझे उपासते हैं उनने कोई तो मुझ विराट सुरूप को परमात्मा को ज्यान यक के द्वारा पूजन करते हुए एकत्व भाव से अर्थाद जो कुछ है सब वासुदेव ही हैं इस भाव से उपासते हैं और दुसरे पुतक्त्व भाव से अर्थाद स्वामी स्रेवक भाव से और कोई-कोई बहुत प्रकार से भी उपासते हैं क्योंकि करतु अर्थाद शाउत्र कर्म मैं हूँ यग्य अर्थाद पंच महा यग्यादिक स्मार्त कर्म मैं हूँ स्वधा अर्थात पिक्तरों के निमित दिया जाने वाला अन्न मैं हूँ आउशदी अर्थात सववनस पतियों में मैं हूँ एवं मंत्र में मैं हूँ गृत में मैं हूँ अगनी में मैं हूँ और हवन रूप करिया भी मैं ही हूँ हे अर्जुन मैं ही इस संपूर्ण जगत का धाता अर्था धारन पोर्शन करने वाला एवं कर्मू के फल को देने वाला तथा पिता माता और पिता मा हूँ और जानने योग्य पवित्र ओमकार तथा रिगवेद, सामवेद और यजुरवेद भी मैं ही हूँ हे अर्जुन प्राप्थ होने योग्य तथा भरण पोर्शन करने वाला सबका स्वामी सुबा सुब का देखने वाला सबका वास्थान और सरण लेने योग्य तथा प्रति उपकार न चाहकर हित करने वाला और उत्पति प्रले रूप तथा सबका आधार निधान और अविना परसादा हूँ और हे अर्जुन मैं ही अमृत और मृत्यों सत्थ और असद भी सब कुछ मैं ही हूँ परंतों जो तीनों वेदों में विदान की हुए सकाम कर्मों को करने वाले और संसोम रस को पीने वाले एवं पापों से पवित्र हुए पुरुष मेरे को यग्यों के पुन्य के फलरूप इंद्र लोग को प्राप्त होकर स्वर्ग में देव्या देवताओं के भोग को भोगते हैं वे उस विशाल स्वर्ग लोग को भोग कर पुन्य शिन होने पर मृत्ति लोग को प्राप्त होते हैं इस प्रकार स्वर्ग के साधन रूप तीनों वेदों मे कहे हुए सकाम कर्म के शरण हुए और भूगों की कामना वाले पुरुस बारम बार जाने आने को प्राप्त होते हैं अर्थात पुन्य के प्रभाव से स्वर्ग में जाते हैं और पुन्य के छीन होने से बृत्य लोग में आते हैं जो अनन्य भाव से मेरे मिस्थित हुए भक्त जन, मुझ परमेश्वर को नरंतर चिंतन करते हुए निश्काम भाव से भचते हैं, उन्नित एकी भाव से मेरे मिस्थित वाले पुरुष का योग शीम मैं स्वयम प्राप्त कर देता हूँ हे अरजुन, यद्यपीस रद्धा से युक्त हुए जो सकामी भक्त दूसरे देवताओं को पूछते हैं, वे भी मेरे को ही पूजते हैं, किन्तु उनका वह पूजना अविदी पूर्वक है, अर्थात अज्यान पूर्वक है, क्योंकि संपूर्ण यगो का भोक्ता और स्वा में भी मैं ही हूँ, परंतु वे मुझ अधियग्यश्वरू परमेश्वर को तत्व से नहीं जानते हैं, इसी से गिरते हैं, अर्थात पूर्वक को प्राप्त होते हैं, कारण यह नियम है कि देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं, पित्तरों को प्राप्त होते हैं भूतों को पूजने वाले भूतों को प्राप्त होते हैं और मेरे भक्त मेरे को ही प्राप्त होते हैं इसलिए मेरे भक्त को भक्तों का पुनरजनम नहीं होता है अरजन मेरे पूजनमे यह सुगमता भी है कि पत्र पुष्पफल जल इत्यादी जो कोई भक मेरे लिए प्रेम से अरपन करता है उस सुद्ध बुद्धी निश्काम प्रेमी भक्त का प्रेम पुर्वक अरपन किया हुआ वहाँ पत्र पुष्पादिक मैं सगुन रूप से प्रकट होकर प्रिती सहित खाता हूं इसलिए हे अरजुन तो जो कुछ कर्म करता है जो कुछ सर्वधर्माचरन सुरूप तब करता है वह सब मेरे अरपन कर इस प्रकार कर्म को मेरे अरपन करने रूप सन्यास योग से युक्त हुए मनवाला तो सुभा सुफल रूप कर्म बंदन से मुक्त हो जाएगा और उनसे मुक्त हुआ मेरे को ही प्राप्त होएगा यद्यभी म मैं सब भूतों में संभाव से व्यापक हूँ, न कोई मेरा अप्रिया है और न प्रिया है, परंतु जो भक्त मेरे को प्रेम से भशते हैं, वे मेरे में और मैं भी उनमें प्रत्यक्ष प्रकट हूँ, मेरी भक्ती का और भी प्रभाव सुन, यदि कोई अतिश्य दुराचारी भी अनन्यबाव से मेरा भक्त हुआ, मेरे को निरंतर भचता है, वह सादू ही मानने योग्या है, क्योंकि वह यथार्थ निश्य वाला है, अर्थार्थ उसने भली प्रकार निश्य कर लिया है, कि परमेश्वर के बजन के समान अन्य कुछ भी नहीं है, इसलिए वह शिग्र ह धर्मात्मा हो जातना है, और सदा रहने वाली परमसांती को प्राप्त होता है, हे अर्जन, तो निश्य पुर्वक सत्य जान की मेरा भक्त नस्ट नहीं होता, क्योंकि हे अर्जन, स्री और वैश्य और सुद्रादिक, तथा पाप योनी वाले भी, जो कोई होए, वे भी मेर सिरन होकर तो परमगती को ही प्राप्त होते हैं, फिर क्या कहना है कि पुन्य शिल ब्रामण जन तथा राजर शी भक्त जन परमगती को प्राप्त होते हैं, इसलिए तो सुख्रहित और शन बंगूर इस मनुष्य शरीर को प्राप्त होकर निरंतर मीरा ही भजन कर रथात मु जियान से शुक्रुप भासने वाले विशय भोगों में नफस कर निरंतर मेरा ही भजन कर केवल मुझ सचिदानंद घन वासु देव परमात्मा में ही अनन्य प्रेम से नित्य निरंतर अचल मनवाला हो और मुझ परमेश्वर को ही सृध्धा प्रेम से निश कामभाव से नाम गुण और घ्रभाव के स्रवन किर्तन मनन और पठन पाठन द्वारा निरंतर भजने वाला हो तदा मुझ संख चक्र गदा पद्म और किरीट कुंडल आदी भुष भुषणों से युक्त पितांबर वन माला और कौस्तुब मनी धारी विश्णु का मन वानी और सरीर के द् शैश रधा भक्ती और प्रेम से विवलता पूर्वक पूजन करने वाला हो और मुझ सर्वशक्ति मान विभूती बल अईश्वर्य माधूर्य गंभीरता उदारता वातसल्य अश्रुहत हर्दता आदी गुणों से संपन सब के आश्रय रूप वाश्रुदेव को विने भा पूर्वक भक्ती सहित शाष्टांग दंडवत प्रणाम कर इस प्रकार मेरे शरण हुआ तू आत्मा को मेरे में एकी भाव करके मेरे को ही राप्त होएगा इती स्रीमत भगवत गीता रूपी उपनिशद एवं ब्रह्म विद्या तदा ए योग शास्त्र विशेक स्री राज गुहिया योग नामक नौ अध्याय ओम स्री प्रमाद्मने नमा स्री कृष्णार प्रमस्तू